नमस्कार आप देख रहे हैं BPA News देश का सच दिखाते हैं हम। अखिल भारतिये वालमी की महासभा रजी के जिलाध्यक्ष यश्वन्ट चंदेला के नेत्रित्व में महासभा के सदस्यों ने भीलवाडा के सूचना केंद्र पर हात्रस की। वालमी की समाज की बेटी के साथ हुए अमानविय तरीके से हुए बलातकार व जगहन्य हत्या और रात्री में परिवार की मर्जी के बिना दाहसंसकार करने के विरोध में केंडल जला बहन मनीशा को पुषपांजली अर्पितकर शंधाजली दी और हत्यारों कोजल से वजा व सरकारी नोकरी की मांग की इस अफसर पर वालमी की महापंचायत राजस्थान के प्रदेश अध्यक्ष प्रकाश चंद्र नक्वाल ने बताया की हात्रस जिले की बहन मनीशा वालमी की के साथ चार दरिंदों ने अमानविय तरीके से बारी-बारी से बलातकार किया और उसकी जीब काट दी गई एवं उसकी रीज की हड़ी तोर दी गई यह घटना मानवता को शर्मसार करने वाली है वह उत्तर प्रदेश वह देश को कलनकित करने वाली है। चानाल, लखन डागर, आदर्श डागर, हेमलता, जितेंद्र, पीरुलाल, जगदीश, राम सिंग, मनोच, सनी चनाल, आधी कार्यकरता उपस्थित थे। इन्हों ना कटके खंदेवालों को भी बचाय जा रहा हूं उस जगे पे। इसलिए वागी सरकार को बरकात करो। वागे कलेक्टर एस्पी की एम जियंग जोगी है, इनको परकात करने की हमारी माँग है, पूरे समाच के एक तरफ से, पूरे देश के अंदर उनको हाकार बचा देना चीए, यही हमनी एक्टा है, ऐसे नो जवान हीरों का अगर फाद रहेगा, उनमें पूरे देश के आप सब्सक्राइब साथ पूरे इसी परे, पूरे देश में हाँ, तो जासुर हमारे वालनिक समाच के एक्टा है, उनको परकात कोई है, यहां उसके खिलाब कोई कारवी करने से तरफ सोचाएगा, यहार इस्चे तग्रावे अपन, लेकिन उसके लिए जरूर यह है, जब इन भानिसर को सर्दान के शरूप, सच्ची मन से, सच्ची आग्मा से, लो मिल्का मोन रखतार,